Artificial Intelligence आज हमारी जरूरत बन चुकी है उसकी मदद के बिना ना तो हम ब्रह्मान के रहस्य को जान सकते हैं और ना ही कम टाइम में वो हासिल कर सकते हैं जो हम करना चाहे जिस स्पीड से AI की बुद्धि मत्ता बढ़ रही है उससे तो लगता है कि आने वाले कुछ सालों में AI इतना एडवांस हो जाएगा कि संपूर्ण ब्रह्मान के सभी रहस्यों को जान पाएगा या उसका जवाब हमें दे पाएगा AI की टेकनलोजी हमें बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स में यानि कि टाइम मशिन बनाने में वर्म हॉल्स को क्रियेट करने में या फिर स्पेस फैब्रिक को समझने में हमारी मदद कर सकती है और ये टेकनलोजी नैनो फॉर्म में कई सारी बिमारियों को भी खत्म करने के लिए सक्षम होगी अगर आपको ये लगता है कि आटिफिसल इंटेलिजेंस की इतनी सारी नौलेज और पावर क्या हमारे लिए वर्दान के बज़े अभिश्राब भी हो सकती है तो इसके बारे में हमने हमारी प्रीवियस वीडियो में विस्तार से चरज़ा की है अगर आप ये जानना चाते है कि AI किस हद तक खतरनाक हो सकती है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्सन में दिये गए लिंक पे जाके हमारे प्रीवियस वीडियो को देख सकते हो लेकिन फ्रेंस आज हम बात करेंगे Artificial Intelligence के Benefits की और सच तो ये है कि अब तक AI हमारे लिए वरदान ही साबित होई है और इसलिए आज इस वीडियो में मैं आपके साथ चल्चा करूँगा Artificial Intelligence के Ultimate Benefits के बारे में जिस पर रिसर्च भी जारी है मैं हूँ ही तेजगिती गोसाई आप है हेल्थी और ग्यान से बड़े एक चैनल दर नॉलिज पर और अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इससे सब्सक्राइब करें बिल आइकन बजाए और इस चैनल को हो सके इतना शेयर करें तो चले शुरूआत करते हैं आपने ये कभी सोचा है कि इनसान और अन्य प्राणी आपस में कभी बातचित कर सकेंगे या अपनी फिलिंग्स को जाहिर कर सकेंगे अगर नहीं सोचा है तो आज से सोचना शुरू कर डिजे क्योंकि हमने विक्सित कर लिया है एक ऐसी टेकनलोजी को जो हमें अन्य प्राणीों के साथ वातालाप करने में बददकार साबित होगी इस टेकनलोजी का सबसे पहला एक्सपरिमेंट बैट्स पर यानि की चमकादर पर किया गया था प्रयोग को करने वाले इंसान का नाम था योसी योवेल और उन्होंने ये पाया कि चमकादरों में एक खास किसम की डिसिप्लिन देखी जाती है जब वो जून में होते हैं तब बहुत ही डिसिप्लिन से अपना वर्तन करते हैं और इतनी काबिलियत इतनी कुशलता आपस में बाचित के बिना संभवित नहीं हो सकती है और इसलिए प्रोफेसर ने चमकादरों के बीच की जो भी कॉमिनिकेशन सिस्टम है या जो भी बाचीत के मात्यम है उसे खुजने के लिए बहुत ही डीप अध्यान किये और इस सद्धयन में उन्होंने देखा कि जब भी चमकादर शिकार कारने के लिए निकलते हैं तब वो अपने मूह से एक खास किस्म की आवाज निकालते हैं ये आवाज उनके शिकार को टकरा कर वाबस चमकादर के पास चाती है और इस आवाज की वेवस के माद्यम से अगर शिकार बहुत ही नजदिक या गतिशिल है तो वह शौट अंतराल में आवास निकालते हैं अब दोस्तों ऐसे चमकादरों कि अगर बात्चित हमें चाननी हो या उनकी दिमाग में क्या चल रहा है वह हमें चानना हो तो इसके लिए तो बहुत सारा डेटा चाहिए और द और इस छोटी सी चिप्स को 22 चमकादरों पर इंस्टल किया गया और इससे जो डेटा वज्यानिकों को प्राप्थ हुआ वो बहुत ही इंट्रेस्टिंग था इसकी एक पूरी डॉक्यूमेंटरी नेशनल जियोग्राफी चैनल ने भी वर्णवित की है इस डेटा ने हमें क 20 किलोमीटर या उससे भी ज्यादा तक उड़ते रहे थे और ये जितनी भी चिप्स जिन चमकादरों पर लगाई गई थी उनका आपस में कोई भी संबंद नहीं था फिर भी इन चमकादरों में से एक चमकादर को जब शिकार के रूप में एक मेंड़क मिला तब बाकी के चमकादर भी इस चीज़ को भाफ कए और वहां तक पहुच गए इस चीप में लगे माइक्रोफॉन में चमकादर की सिकार के पहले की आवाज और सिकार के बाद खुशी की आवाज इन सभी आवाजों को रेकॉर्ड किया दोनों ही आवाजों में फरक था और ऐसे ही डेटा कई अन्य चमकादरों में भी देखने को मिले प्रोफेसर ने चमकादरों की ऐसी अलग-अलग मोशन की करीब 15,000 आवाजों को रेकॉर्ड किया और इसका एक पूरा डेटाबेस बनाया अब इतने बड़े डेटाबेस में से कौनसी परिस्तिते में कैसी आवाज चमकादर न बनाया और इस देटा को पूर्ण रूप से प्रोसेस करके AI ने हमें बताया कि हाँ चमकादर बोल सकते हैं इतना ही नहीं उनकी अलग-अलग नाम भी होते हैं और वो नाम देकर एक दुसरे को पुकारते हैं और इंट्रेस्टिंग बात ये है कि उनमें आपस में बहेज भी होती है और उनमें आपस में लड़ाईया भी होती है अब दोस्तो हमारे वैग्यानिक ये कोशिश कर रहे है कि चमकादरों की इस आवाज को एक भाशा के रूप में वर्नित करें और AI के दौरा प्रोसेस करकर उनकी इन आवाजों को जो हमारे लिए आउट अप दबॉक्स ह सही लेकिन थ्रूद ए आई उसे हम समझने की कोशिश करें वैग्यानिक ये भी कोशिश कर रहे है कि इन सभी डेटा को और जमकादर की भाशा को हमारी अपनी भाशा में AI के द्वारा ट्रांसलेट भी कर पाए और ऐसे ही कई रिसर्च मचली और कच्छुए पर भी हो रहे ह Artificial Intelligence का Benefit No.2 इससे बहुत ही जल्दी बड़ी-बड़ी बीमारिया ठीक हो जाएगी दुस्तो हमारे वेगैनिक और हमारी बायोजी हमारे Human Cell के लिए जितना भी जानती थी वो हमें लगता था कि बहुत हद तक परियाप्त है लेकिन जब NASA की Artificial Intelligence ने Human Coast यानि की Cells के अंदर Cells की भी बीतरी दुनिया में गोता लगाया तब जाके हमें ये मालूम हुआ कि हम Cells के बारे में जितना जानते हैं जितना पड़े हैं और जितना समझते हैं वो तो एक सीड़ी का पहला स्टेप भी नहीं है Artificial Intelligence की मदद से ही हमें ये मालूम हुआ कि Cells के बारे में हम वास्ताव में कुछ नहीं जानते थे फ्रेंड्स आपको बता दे कि Human Body के अंदर करिब 37 Trillion Cells होते हैं और ये सभी Cells कुछ 200 टाइप्स में विबाजित हैं दुनिया में सबसे पहली बार Robert Hoot ने साल 1665 में पेड़ो के Cells की Microscopic Image ली थी और इस Image से हमने सजीवों में Cells के बारे में जाना और इसके बाद विग्यानिकों ने Cells के उपर बहुत सारे अध्यान किये बहुत सारी Study की और Cells को पूरा चान लिया लेकिन तब तक हमने Cells के बारे में जितना भी जाना था वो तो बहुत ही कम था अब दोस्तों Cells को हम अपनी नगना आखों से तो नहीं देख सकते हैं और इसे लिए हमें Cells को देखने के लिए Microscopes की जरूरत पड़ती है और इसे देखने के लिए हमें Incels का Sample चाहिए होता है और जब इस Sample को हम देखते हैं तो वो अपने Host से दुर हुआ होता है यानि कि उस Sample को हम एक मुरुत रूप में देखते हैं तो फिर इसे हम जीवन्त फॉर्म में कैसे देख सकते हैं हम उसे Alive कैसे देख सकते हैं तो बस यहां पर Entry होती है Artificial Intelligence की कोस को Alive रूप में और उसको Detail में चानने के लिए एक Artificial Intelligence विक्सित की गई है और AI की सिस्टम का नाम है Music यानि की Multiscale Integrated Cell और इस प्रोग्राम में Cell का एक Digital Model बनाया जाता है जो Cell की Detail में Mapping करती है और इसके बाद Cells के भीतर हमें वो चीज़े देखने को मिलती है जो हमें आश्चरी चकित कर देती है Artificial Intelligence के माध्यम से यहां पर Cells का एक पूरा Model तयार होता है और इस Model को हम Detail में देख सकते है वईग्यानिक यहां पर यह भी जान सकते है कि Cell का Behavior Pattern कैसा है Cell कैसे काम करता है यहां पर यह देखिए जब सबसे पहली बार Kidney के Cell का निर्ट संड किया गया तब Kidney के एक Cell में 70 टाइप के नए Elements मिले और इस नए मिलने वाले डेटा ने हमें वाकई में चौका दिया इसके अंदर हमने प्रोटीन पे भी अध्यान किया जिसमें शामिल होती है RNA की प्रक्रिया और इसमें से हमें कई सारे ऐसे प्रोटीन्स मिले जो हम पहले से नहीं जानते थे कि ऐसे प्रोटीन्स भी Kidney में होते है यानि कि उसके कोस में और अब दोस्तों इतने सारे डेटा हासिल करने की वज़े से Kidney की अंदर की कई सारी बीमारियों को overcome करने के लिए हम research कर रहे है ऐसे हमारे विज्यानिक artificial intelligence की मदद से heart, brain, liver, stomach और ऐसे कई सारे organs के कोसों का अध्यान कर रहे है जिसकी वज़े से हम भविश्य में कई सारे रोगों पर नियंत्रण और फते हासिल कर सकते है और दोस्तों ये सब संभव होगा artificial intelligence की ही मदद से AI का फाइदा नमबर तिन हम इसे ब्रह्मान की गहराईयों को समझ सकेंगे और ये बात AI ने साबित की है Black Hall की सबसे पहली तस्वीर के मात्यम से साल 2019 से पहले Black Hall सिर्फ थियरी का विश्य था हम Black Hall की थियरी तो जानते थे लेकिन उसकी ब्रह्मान में कहीं मौझूद की है या नहीं वो हमें नहीं मालूम था लेकिन दोस्तों साल 2019 में नासा ने Black Hall की रियल तस्वीर कैच की यह तस्वीर Black Hall के Event Horizon के मात्यम से मिली और यह तस्वीर किसी कैमेरे से नहीं लेकिन आठ आठ दूर्बिनों से कैप्चर की गई थी आपको बता दे दोस्तों के यह अत्यादूनिक टेलिसकोप जब दूर के ब्रह्मान का कोई डेटा हासिल करते है तो यह डेटा Numbers के फॉर्म में होता है और इस नंबर के फॉर्म को Computers के द्वारा Interpreted किया जाता है और यह Computer fully अत्यादूनिक Artificial Intelligence से लेस थे यह काम नासा की टीम के Computer Scientist Katie Bowman और उनकी टीम ने किया था उन्होंने पूरी Artificial Intelligence का एक ऐसा Algorithm बनाया था जिससे यह आठो टेलिसकोप का डेटा फिट होकर एक तस्वीर बनाए और Artificial Intelligence ने इतनी दूर के एक Black Hall की इमेज बनाई दोस्तो हमें जो पहली तस्वीर प्राप्त होई वो थी Messier 87 Black Hall की और यह Black Hall हमारी आकास गंगा के बहार दूसरी गैलेक्सी में था जो इतनी दूर था कि जिससे आसानी से कैप्चर करने के लिए यानि कि उसकी वन इमेज क्लिक करने के लिए हमें प्रित्वी जितना बड़ा टेलिसकोप जाईए और यह तो हमारे लिए नामुकिन था इसलिए नासा के वग्यानिकों की टीम ने प्रित्वी के चारो और आठ टेलिसकोप रखे और इन आठ टेलिसकोप ने जो डेटा पाया उससे हमें मेसियर 87 Black Hall की तस्वीर प्राप्थ हुई हाला कि टेलिसकोप से मिलने वाले डेटा की बिना Artificial Intelligence की मदद से तस्वीर बना पाना भी नामुकिन था क्योंकि इसमें इतनी दूर से आने वाली रोष्णी का कई सारा डेटा मिसिंग था जिससे Artificial Intelligence ने बखुबी अपनी इंटेलिजेंसी लगा कर इतनी दूर के भी Black Hall की असली तस्वीर हमारे सामने पेश की इसलिए दूस्तों अगर Artificial Intelligence नहीं होती तो आज भी Black Hall थियरी का ही विशय होता फायदा नमबर चार प्लास्टिक का निकास प्लास्टिक एक मानव सरजित पदार्थ है और बहुत ही डेंजर पदार्थ है और ये पदार्थ आज इंसानियत के लिए सबसे बड़ी चैलेंज बन चुका है सबसे पहले तो प्लास्टिक का उत्पादन पेट्रोलिय में से हुआ था और आज दिन तक हम मनुष्य 9 अरब टन प्लास्टिक बना चुके है और प्लास्टिक से जुड़ी एक सबसे बड़ी समस्य ये है कि ये पदा थासानी से नाबूत या नश्ट नहीं होता है प्लास्टिक का आयूस भी सदियों तक यानि की बहुत लंबा होता है और आज के जमाने में प्लास्टिक का टोटल रिसाइकल उसकी कौंटिटी के 10% के हिसाब से भी नई हो रहा है और जितने प्लास्टिक को घरम करके उसका रिसाइकलिंग होता भी है उससे जो नया प्लास्टिक बनता है वो निम्द कॉलिटी का यानि की रबल टाइप होता है यानि कि प्लास्टिक को जितनी भी बार रिसाइकल करेगे उसकी कॉलेटी निमन से निमन घटती जाएगी मतलब हाई कॉलेटी का प्लास्टिक फिर से कभी भी रिसाइकलिंग होके उसी कॉलेटी का नई हो सकता है और इसलिए हमें high quality के plastic के लिए नया plastic बनाना पड़ता है और ऐसे हम इनसान एक चक्र व्यू में फज गए है लेकिन उस्तो हाल ही में एक French company ने हमें इस चक्र से बहार निकालने के लिए कुछ प्रयोग किये है इस company ने कई नए रास्ते अपनाए है उन्होंने plastic की chain को तोड़ एंजाइम का सहारा लिया है और इस एंजाइम को वैग्यानिकों ने एक बैक्टेरिया में खोज लिया है और ये एंजाइम इस plastic को खाकर उसे फिर से नए plastic के रूप में ही परिवतित कर देते हैं और ऐसा करने के लिए वैग्यानिकों को जिस टूल की जरूरत पड़ेगी उसका नाम है Artificial Intelligence एंजाइम को खोज रही है और उसकी सिक्वंस बना रही है और आज तक करेब 40 से जएदा कमपनिया इसे पैटर्न करवा कर इस पर रिसल्च कर रही है और अगर इसमें हमें सफलता मिलती है तो लगबग नए plastic बनाने की हमें जरूरत नहीं पड़ेगी और यह भी कारिया AI के द्वारा सिद्ध किया जा सकेगा तो दूस्त आज के लिए इतना ही अगर आप दो नए है तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें बिल आइकन बचाए और आगे मिलते रहेंगे ऐसे scientific knowledge के साथ because knowledge is everything मैं बहुत सारा ध्यान रखें have a wonderful day take care